Congress को एक सौ अड़तीसवां साल हो चुके हैं, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, अठारह सौ पचासी, अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी में Congress का स्थापना हुआ था, जिसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, मौलाना आज़ाद, मोतीलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू, राव, अपने महात्मा गांधी जी ने यह विचार लाया कि देश में एक गठन हो संविधान का, जो देश बचाने के लिए अपना सर्वत्र त्याग दिए, जेल गए और अंग्रेजों से लड़े। अठारह सौ पचासी में एक सौ अड़तीस साल ये पूरा हो चुका है। इस पार्टी का यह सबसे पुरानी पार्टी है। ये Congress देश की विचारधाराओं की पार्टी है, संविधान की पार्टी है, मान और सम्मान देश में तरक्की और विकास की पार्टी है, जो हमेशा देश को एकता और अखंडता, भाईचारे का रिश्ता मजबूत किस तरह से किया जाए उसकी पार्टी है। आज इसी 24 अकबर रोड प्रांगण में हमारे नवनियुक्त अध्यक्ष mallikarjunkharge ने ये पीछे ध्वज फहरा कर आज स्थापना दिवस में श्रीमती सोनिया गांधी जी, rahulgandhi जी, तमाम Congress के बड़े नेता उपस्थित रहे, कार्यकर्ता उपस्थित रहे। सेवा दल का भी 100 वर्ष हुआ आज, और हमारे नेता खड़गे जी संदेश भी दिए कि जो विचारधारा Congress की है, जो एकता और अखंडता, भाईचारे, जो हमारे नेता rahulgandhi जी निरंतर उसी को जोड़ने के लिए कार्यकर्ताओं में एक बल, शक्ति, ऊर्जा प्राप्त देने के लिए जिस तरह से दिशा 3570 किलोमीटर की यात्रा शुरू की है कन्याकुमारी से कश्मीर तक, यह निरंतर यात्रा चलती रहेगी। और यात्रा जब जम्मू एंड कश्मीर में पहुंचेगी तो वहां से भी rahulgandhi जी एक संदेश देंगे कि देश को बांटने वाले, जो देश को जात पात धर्म में बांट रहे हैं और नफरत की राजनीति फैला रहे हैं, जब हम देश में पैदल चलते हैं तो नफरत कहीं नहीं दिखती है। नेशनल चैनलों पर जात पात धर्म का बात करके जिस तरह से नफरत फैलाया जाता है, ये उन्माद खत्म हो। देश के में विकास की बात हो, देश में एकता की बात हो, देश में अखंडता की बात है, देश में रिश्ता मजबूत होने की बात हो, देश को गुमराह नहीं, जो Congress की संविधान है वो पूर्ण रूप से देश में लागू हो, जो लोगों को त्याग तपस्या बलिदानी देकर ये पार्टी खड़ी हुई है, आज उनको जिस तरह से गुमराह कर कर देश में बांटने वाली काम कर रही है भारतीय जनता पार्टी की कुठित मानसिकता में। आप देखे होंगे कि Delhi में आप भी तो यात्रा में गए हुए थे, देखे कि किस तरह से Delhi में हमारे rahulgandhi जी की यात्रा में आम आदमी गाड़ी ओड़ी घुस जाता है और उसको न सुरक्षा दिया गया और रोड को खोल दिया गया। उसमें हमारा rahulgandhi जी का यात्रा भी चल रहा है, लेकिन रोड भी खोल दिया गया ताकि इस यात्रा को नुकसान पहुंचाए, भ्रमित करे, डराए। लेकिन हमारे नेता तो राहुल जी हैं, न डरने वाले हैं न पीछे हटने, क्योंकि उनके अंदर खून है राजीव जी का, जो त्याग तपस्या बलिदानी के प्रारूप हैं, इंदिरा जी के पोते हैं, जिन्होंने शब्द बोली थी कि मैं रहूं या न रहूं, मेरे खून का एक एक कतरा देश के लिए काम आएगा।
BharatjodoYatra में सिक्योरिटी को लेकर लापरवाही बरती गई है इस पर
देखिए, लापरवाही तो आप भी देखे हैं कि कोई भी bharatjodoyatra में कहीं से इन कर जा रहा था, क्योंकि यहाँ पे सुरक्षा जो चाहिए था वो नहीं दिया गया। ये देश के बैठे हुए गृह मंत्री, प्रधानमंत्री जी और भाजपा सरकार चाहती है कि यात्रा को किसी कोरोना के नाम से भ्रमित करो, किसी तरह यात्रा से भयभीत इतना ज़्यादा हो गए हैं कि तोड़ने की साजिश हो रही है। लेकिन rahulgandhi जी बत्तीस सौ, तीन हज़ार से ऊपर किलोमीटर चलकर Delhi प्रवेश कर गए हैं। अब पाँच छः सौ किलोमीटर जो हमारा यात्रा बचा हुआ है शेष, उसको भी पूरा करेंगे और यात्रा जुड़ेगा। हाथ, हाथ से हाथ जोड़ने वाली यात्रा पूरे देश में दूसरा यात्रा भी शुरू हो गया। देश के हर हर गांव चौपाल तक मालूम होना चाहिए कि नेहरू गांधी का ये जो अंश है rahulgandhi जी, ये देश को जोड़ने, देश में प्रेम और सौहार्द फैलाने के लिए, देश में जिस तरह से विपक्ष को दबाने के लिए तमाम प्रचार प्रसार किया जा रहा है, मजदूरों को हक मिले, किसानों को हक मिले, गरीबों को हक मिले, युवाओं को रोजगार मिले।
भारतीय जनता पार्टी का ये कहना।
देखिए, congressparty का मुख्यालय तो देखिए, जैसे भाजपा आई एक पाँचवें पहले ही साल में आई और पूरे देश में फाइव स्टार कल्चर उनका हो गया। हम तो अपने ज़मीन पर और दरी पर बैठने वाली पार्टी है। हम तो हमेशा जेल भरो अभियान और देश को बचाने की रणनीति तैयार कर कर हम अंग्रेज़ों से लड़े हैं और हमसे लड़के कई पार्टियां बन गई है देश में। लेकिन अब हमारे नेता ये फाइव स्टार कल्चर नहीं मानते, हमारे नेता दरी वाले हैं, ज़मीन पर जनता के बीच जाने वाले हैं, मन की बात थोपने वाले नहीं हैं, मन की बात सुनने वाले हमारे नेता rahulgandhi जी हैं। तो आने वाले समय में मन की बात सुनकर और जन जन की बात को संसद से सड़क तक वो आंदोलन होगा। राहुल जी के नेतृत्व में 2024 में हम लाल किला से तिरंगे फहराएंगे। तो राहुल जी के नेतृत्व में देश बदल रहा है और जिस तरह से देवभूमि हिमाचल में हमें विजय प्राप्त हुआ है, वहाँ से जब भी Congress विजय होती है तब वहाँ से हमें एक नया संदेश मिलता है, एक नया मजबूती मिलती है कि देवताओं का स्नेह आशीर्वाद हमसे मिला हुआ है। तो ये है आज का Congress का विचारधारा, एक आरएसएस और भाजपा का विचारधारा, एक गोडसे का विचारधारा, एक गांधी का विचारधारा। हम ये दोनों विचारधाराओं को आप जोड़िएगा तो आपको समझ में आ जाए कि देश किसके साथ खड़ा है। देश एकता और अखंडता, भाईचारे के रिश्ते के साथ खड़ा है। देश इस तरह से कपड़ों से पहचानने वाले, जात से पहचानने वाले पार्टी के साथ नहीं खड़ा।